तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, आज जो वीडियो का पार्ट है, वो अफसन सीरीज का और एक वीडियो है, कैसे एक इन्वेस्टर, नो डाउट आप लोग रिलाइंस खरीते हो, बाटा खरीते हो, लेकिन मार्केट उपर जाने से आपका होल्डिंग में है, तो यह आपको पैसा मिलता है, अगर मार्केट नीचे आ जाता है, तो आपको पैसा नहीं मिलता है, तो क्या करने से आपको पैसा मिल सकता है, तो फर्स्ट टेप चलते हैं, इन्वेस्टर से सुरू कर रहा हूँ, और कैसे आप हेज कर सकते हैं, जितरे लोग अपने पोर्टफोलिय लोगों कैसे hedge कर सकते हैं, यह सारी चीज़ें हम लोग सीखेंगे, देखें, बहुत सा लोगों कोशन आरा है, इंट्राइडे में बतारी, इंट्राइडे में देखें, इंट्राइडे में जो में खुद करता हूँ, उसके अंदर बहुत सारे चीज़ें आपको समझने की पहला बात है एक market का view आपके point होने का जरूरत है जो मैं बार बार बताता हूँ मेरा cube क्या view है market के उपर उसके हिसाब से मैं उसको striddle हो गया triangle हो गया कुछ naked option हो गया मैं trade करता हूँ जो मैं capital यूज करता हूँ 10 to 15 लाग यूज करता हूँ पहले आप हमेशा जयन में market को जितना जैदा सीखने के लिए time दोगे उतना अच्छा आपका intraday में काम करेगा जितना जागदा आपका mind clarity आएगी उतना जैदा आप intraday में trade कर सकते हो क्यों intraday में पैसा नहीं बनता है इतने सारे setup है इतने सारे चीजे है setup तभी आपका समझ में आएगा जब आप market को समझोगे तो अभी आप market को समझने का कोसिस कीजिए किस तरीके से एक investor benefit हो सकता है दिरे दिरे option series बहुत series आने वाले हैं तो आपको बहुत सारे वीडियो देखने के लिए तो चलिए start करते हैं वीडियो को मैं आपको example बताता हूँ पहले setup को समझने का कोसिस कीजिए फिर आप उसको implement दिरे दिरे कर सकते है लेट से आपके पास बाटा एंडिया जिन लोग investor होते हैं उनके पास बाटा हो गया reliance हो गया बड़े stock रहते हैं लेकिन market जब up and down रहता है कुछ result आता है तो उनके पास कोई position rate है different करने के लिए लेट से बाटा इंडिया आपके पास है 500 quantity लेट से आपके पास है और जो अभी spot में जो price चल रहा है लेट से 1600 इसको round कर देते हैं अभी 1600 1600 चल रहा है तो setup क्या कहता है लेट से बाटा इंडिया में आपके पास कुछ quantity है जो की नहीं 500 quantity आपके पास है तो आप क्या कर सकते हैं setup के हिसाब से आप अगर बचना है आपको अगर market down आता है तो आप out of the money का एक piece sort कर सकते है what is out of the money मे आपको बता चुका हूँ जो लोग नए है YouTube जाके सर्ज कर सकते options by power of stocks आपको ATM क्या होता है basic चीज़े आपको सीखने मिल जाएगी फिर ये video continue कीज़े आपको easy रहेगा तो out of the money का एक का कर आप put खरीद लेंगे out of the money in the sense यहाँ पे अगर 1600 है out of the money put क्या रहेगा definitely इसके नीच क्या होगा उस टाइम पर थोड़ा आपका जो premium है no doubt थोड़ा सा कम रहेगा अगर आप at the money खरीदें कि premium जाधा रहेगा out of the money का premium let's say 30 रुपे है 30 रुपे अगर आपका at the money है let's say market क्या क्या market अगर यहाँ से ऊपर जाने लेगा no doubt आपका 30 रुपे यहाँ से minus हो जाएगा ज आज नहीं तो कल ऊपर जाएगा करके लेकिन 30 रुपे का premium out of the money क्यों खरीद रहे हो लटसे 30 रुपे हो 10 रुपे हो 20 रहे हो out of the money का put option क्यों खरीद रहे हो the region कल सुबह एक new जाने वाला है let's say कुछ budget का new जाने वाला है तो no doubt आपका जो position है वो effect होंगे heavily effect होंगे तो आप अ यह ध्यान में रखिए पहले चीजों को समझने का कोसिस कीज़े फिर आप second step पे जाएंगे बाटा इंडिया आपके पास 500 quantity है let's say 1600 price पे अभी आपको doubt लग रहा है कि market अगर यहां से नीचे चला जाएगा तो no doubt आपका जो equity में आप holding करके रखेंगे बड़ा loss होगा लेकिन अगर market नीचे चला आता है अगर आप out of the money में खरीदे है तो no doubt यहां पर आपको कुछ पैसा मिल जाएगा let's say 100.200 पॉइंट नीचे आ गया बाटा इंडिया पॉसिबल हो सकता है आपका जो view है ओ है long term 10 साल के लिए लेकिन बाटा इंडिया में भी हो सकता है किने एक मेने के लिए 200 पॉइंट नीचे चला जाए अगर आप premium 30 रुपीज दे के खरीदे होंगे उसको PE को खरीदे होंगे 200 पॉइंट नीचे चला जाएगा at least 100-100 रुपए आपको मिल जाएगा यह तो आप long term के लिए hold करने वाले हो यहां से कुछ पैसा मिल जाएगा अगर let's say market बहुत उपर चला जाता है जो आपने premium दिया है बस उतना ही loss होगा उससे ज़्यादा हो नहीं सकता और आपको equity में पैसा मिल जाएगा इसका मतलब just insurance आप जो खरीद रहे हो it's a naked position बड़े प्लेयर कभी naked position नहीं खरीते यह ध्यान में रिखिए उन लोग हमेशा hedge करके चलते हैं so that क विडिने long term में उनको एक income generate होता रहे है market अगर 500 से 530 के उपर चला जाएगा तो equity में पैसा मिलना start हो गया यह premium 0 हो जाएगा market अगर 100-100 points चला गया नीचे की तरफ आगया तो put आपको पैसा generate करके देगा equity में आपको कोई problem नहीं होने वाले क्योंकि आपका view long term है एक दो दि year हो गया होगा आपके पास stock में equity में कुछ position है FNO का कुछ position है उसके against में आप एक insurance खरीद रहे हो अगर market नीचे चला आया तो insurance आपको कुछ पैसा दे देगा और अगर market तेजी से उपर चला गया तो insurance जो premium आप पे किये होंगे वो negligible हो जाएगा और जो बाटा इंडिया का equity में क्या से आपको पैसा मिलेगा यह सबसे best आपको एक छोटा सा example देता हूँ यह कहां पर यूज कर सकते अई होप आपको setup समझ में आ गया होगा जो setup मैंने आपको बताया है holding में आपके पास से PE खरीद के रख लीजिए कि बहुत basic होता है बहुत सारे लोग अल्रेडी करत करते हैं और यह थोड़ा next level होगा जो आपको समझ में आएगा market कैसे चलता है understanding के ऊपर यह setup बिल्डव होगा तो चली हम लोग देखते हैं आपको भी पता है nifty हो गया bank nifty हो गया यह हमेसा उपर की तरफ जाते हैं दो तिन मेना में भी नीची के लिए तरफ जाएंगे फिर यह उपर की तरफ जाते हैं तो monthly चार्ट हमेसा आज नहीं तो कल उपर की तरफ bank nifty nifty जा रहा है तो आप क्या कर सकते हैं equity में अगर आप खरीद रहे हो holding के लिए no doubt long term के लिए आप खरीद रहे हो लेकिन put भी एक आप position बना के रखे हो किने market नीचे आया तो कुछ premium आपको म मिल जाए कुछ पैसा आपको मिल जाए insurance की तरह लेकिन अभी क्या कर सकते हो let's say bank nifty बना सबका फेवराइट है यह nifty के ऊपर भी अपलाय होता है bank nifty का let's say अपने future buy किया future क्यों buy कर रहे हर एक मन्त अगर आप प्लान करेंगे future buy करने के future क्यों buy कर रहे क्योंकि आपका पता ह market आज नहीं तो कल ऊपर जाने वाला है इसलिए future buy कर रहे है और उस टाइप पर क्या करेंगे out of the money का deep out of the money का PE आप अगर खरीद ले रहे है PE अगर आप यहाँ पर buy कर ले रहे let's say अगर thousand point या 800 point नीचे का अगर आप PE खरीदेंगे no doubt 30 से 40 point होगा उससे ज्यादा नहीं होग और future आपका यहाँ पे कुछ आपने खरीदा होगा future में आपने कुछ quantity खरीदा और same quantity यहाँ पे आपने sort किया just imagine आपको पता है कि ने market आज नहीं तो कल ऊपर जाएगा अगर market ऊपर गया जो premium आप आपने यहाँ पे sort किया होगा ओ जिरो हो जाएगा लेकिन future ऊपर जा रहा नो डाउट यह PE का rate बहुत तेजी से ऊपर बढ़ जाएगा इसका मतलब अगर market तेजी से ऊपर जाता है P.O.P.E. mostly आपका 0 होगा उससे ज्यादा कुछ नहीं होगा लेकिन market तेजी से अगर नीचे आता है तो 30 रुपे का premium यह आपको 100-200 रुपे मिल सकता है जिससे आपका एक hedge होके रहेगा लेट से यह मंत में आपको कुछ पैसा नहीं मिला ज्यादा पैसा नहीं मिला जिरो मिला लेकिन आपको पता है आजने तो कल bank nifty फिट से ऊपर जाने वाला है क्योंकि यही मंतली चार्ट है और market आजने तो कल ऊपर जाएगा ही जाएगा यह सबको पता है इसका मतलब आपको almost 70-80% टाइम जभी भी market उपर जाएगा आपको पैसा मिलता रहेगा और कभी-कभी 30-20% ट्राइम रहेगा कभी-कभी 0 रहेगा और 10% आपको PE से भी ज्यादा income रहेगा इसका मतलब overall जो scenario है by default आप 60-70% पैसा कमा सकते है market के अंदर अगर हाँ कितना पैस 1000-point down हो जाता है तो यहाँ पर 1000-point का loss होगा क्योंकि आपने future short मतलब buy किया था, वहाँ पर 1000-point का loss होगा, no doubt यहाँ पर भी कुछ जो volatility के कारण इसमें भी एक बड़ा gain हुआ होगा जिससे कि आपका losses बहुत minimal हो जाएगा या फिर OTM कुछ आपको पैसा देखे भी जा सकता है क्योंकि यह OTM अभी है, market अगर 1000-point नीचे जाके और नीचे जाता है, यह हो जाएगा at the money, फिर उसके बाद हो जाएगा in the money, तो यह भी premium बहुत तेजी से बढ़ने लगेगा, आपको एक अच्छा कासा scenario मिलेगा, या फिर जो negligible scenario रहेगा, ज्यादा losses नहीं होगे, market जब उ option जो आपने put buy किया है, और future में आपका कुछ loss होगा, लेकिन market अगर उपर गया, future में मिलेगा, यह 0 हो जाएगा, I hope आपको समझ में आगया, जिल्लों को समझ में नहीं आया, दो बार वीडियो को देखिए, बहुत interesting point है, इससे एक आप general income लगा सकते हैं, आपका पैसा drawdown न सकते हैं, जिससे आपको पता चलेगा किने क्या accuracy यह कितना पैसा मिल सकता था, वीडियो अच्छा लगा तो रेफिन वीडियो को like and share करना मत बुलिए फ्रेंट, 1500 लाइक होगा, तो ही मैं next वीडियो बनाऊंगा, अभी गले फ्रेंट से इतना ही, thank you